बिहार का दरभंगा बीती शुक्रवार की रात अचानक रणक्षेत्र में तब्दील हो गया और देखते ही देखते दुकान में रखे सिलिंडर ब्लास्ट करने लगे तो लोगों की चीख पुकार मच गई। मेडिकल पढ़ने आए छात्रों का गुस्सा इतना अधिक था कि देखते ही देखते दरभंगा के डीएमसीएच के मेडिकल छात्रों ने कई गाड़ियों और दुकानों में आग लगा दी और पथराव करने लगे। तो दूसरी तरफ स्थानीय लोगों ने भी छात्रों का मुकाबला पत्थरों से करना शुरू कर दिया। दरअसल दरभंगा मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटल के मेडिकल छात्र और स्थानीय दवाई दुकानदारों के बीच बात इतनी बढ़ गई कि दोनों पक्ष ईंट, पत्थर, लाठी, डंडे के साथ सड़क पर उतर गए। मेडिकल छात्रों ने तीन दवाई दुकान को आग के हवाले कर दिया तो वहीं पास में मौजूद दो कार एवं दोपहिया वाहनों को भी आग के हवाले कर दिया। दवाई दुकानों में लगी आग इतनी भयावह थी कि सारा आकाश लाल हो गया। साथ ही वहाँ रखे गैस सिलेंडर में इतना जोरदार धमाका हुआ कि आसपास का इलाका दहल गया और मौके पर आग को कंट्रोल करने पहुँचे तीन दमकल कर्मी घायल हो गए, जिनमें दो का इलाज डीएमसीएच की इमरजेंसी में चल रहा है और एक गंभीर रूप से झुलसे कर्मी पारस अस्पताल में भर्ती है। छात्रों की करतूत को देखते हुए आसपास के मोहल्ले वालों ने जब मेडिकल छात्रों का विरोध किया तो छात्रों ने लोगों पर पथराव भी किया, जिस कारण दोनों ओर से जमकर पथराव शुरू हो गया। इस दौरान फायरिंग और बम की आवाज भी सुनने में आ रही थी। इस घटना में तीन पुरुष पुलिसकर्मी के अलावा दो महिला पुलिसकर्मी भी घायल हो गई। घटना शुक्रवार की देर रात की बताई जाती है। घटना की सूचना मिलने पर सदर एसडीपीओ कृष्णनंदन कुमार सहित कई थानों के पुलिस वहाँ मौके पर पहुँच गई। दंगा नियंत्रण बल को भी वहाँ बुलाया गया। पूरे डीएमसीएच परिसर को छावनी में तब्दील कर दिया गया। साथ ही आग बुझाने के लिए फायर टेंडर को भी बुलाया गया। आग बुझाने के दौरान एक रसोई गैस सिलेंडर में विस्फोट होने से फायर ब्रिगेड के तीन पुलिसकर्मी भी घायल हो गए। स्थानीय वार्ड पार्षद रिंकू खान ने कहा कि मेडिकल छात्रों का इतना बड़ा उत्पात उन्होंने अपने जीवन में नहीं देखा था। छोटी बात पर मेडिकल के छात्रों ने दरभंगा को जलाने की साजिश कर दी। जो छात्र मेडिकल कॉलेज में पढ़ने आते हैं वो इस तरह से गुंडई करेंगे, यह स्थानीय लोगों ने सोचा तक नहीं था और ये यहाँ के छात्रों का पुराना रवैया भी रहा है।
मेडिकल छात्रों में और वहाँ के स्थानीय लोगों दुकानदारों में कुछ झड़प हुई, जिसके वजह से उन लोगों ने दुकानदारों पर मेडिकल छात्रों ने उस उसी झड़प के दौरान जो है उसमें आग लगा दिया गया था। ये पूरी तरीके से समाज के सारे लोग यहाँ पर आक्रोशित है। इस तरह की घटना जो पढ़ने यहाँ आते हैं मेडिकल के छात्र, वो पढ़ाई से मतलब रखें और यहाँ के समाज जो स्थानीय लोग हैं, इन लोग से उलझने का काम नहीं करें तो इससे इससे ही बड़ा जो है कोई दुर्घटना हो सकती है। इसलिए पढ़ने आए, पढ़ने का काम करें, यहाँ स्थानीय लोगों को डिस्टर्ब नहीं करें। जिला प्रशासन भी पूरा परेशान, सारे लोग यहाँ पर मौजूद हैं, यहाँ पर खड़े हैं। इस तरह की घटना के छात्र करते हैं डी एम सी एच के तो पूरी तरीके से गलत है। और आगे का काम जो जिला प्रशासन जाँच कर रही है।
वहीं मौके पर पहुंचे सदर एसडीपीओ कृष्णनंदन कुमार ने कहा कि स्थिति को नियंत्रित कर लिया गया, आग को बुझा दिया गया और अब पुलिस मामले की जांच कर रही है और इस मामले में जो भी दोषी होंगे उन पर कार्रवाई की जाएगी।
दुकान में आग लग गया है। इसी सूचना के आधार पर हम लोग यहाँ पर आए। फायर टेंडर लेते हैं, दो तीन फायर टेंडर आया, आग बुताया। पता चला कि कुछ डीएमसीएच के स्टूडेंट और दुकानदारों के बीच में हल्का झड़प हुई थी और हम लोग आकर मामला को शांत करवा दिए हैं और दुकान दुकान में लगी हुई आग को बुझा दिया गया है। शेष शांति के लिए हम विशेष रूप से सभी हर पॉइंट पर प्रतिनियुक्ति पुलिस पर बल का दिया है, मजिस्ट्रेट साहब भी है और प्रयास करेंगे शांति व्यवस्था कायम हो। शांति व्यवस्था अभी वर्तमान में है
कितने पुलिसकर्मी घायल हुए हैं सर?
और इसमें दो तीन पुलिसकर्मी घायल हुए हैं, जिनका दो का इलाज इमरजेंसी डीएम से चल रहा है, एक को पारस में भेजे हैं, थोड़ा वो सीरियस ज़्यादा है।
क्यों, क्या कारण हुआ?
गाड़ी जहाँ आग लगी थी वहाँ पर गाड़ी में कुछ ब्लास्ट हुआ, शायद सिलेंडर फटा या कुछ, और कुछ ढेरा टुकुर भी कर रहा है तो उससे कुछ दो पुलिसकर्मी घायल हो गए।
आपको बता दें कि दरभंगा पान मखान का क्षेत्र है और इस शहर को जलाने की एक साजिश काफी दिनों से हो रही है। यहाँ के लोगों में जो मेल मिलाप है उस पर गुंडे कर छात्रों ने शहर को नुकसान पहुंचा दिया है। अब पुलिस जांच के बाद घटना के पीछे की रियलिटी भी सामने लाएगी और इस मामले के दोषी को भी जेल भेजेगी। लेकिन दरभंगा के लोग इस घटना के बाद डर गए। उनको लगा कि आखिर दरभंगा ने क्या अपराध किया था कि इस तरह से मेडिकल छात्रों ने पूरे के पूरे अस्पताल इलाके में हंगामा खड़ा कर दिया, गाड़ियों में आग लगा दी, तोड़फोड़ करना शुरू कर दिया और लोगों का जीवन नर्क कर दिया। रात भर स्थानीय लोग चैन से सो नहीं पाए, जबकि वहां पर कई थानों की पुलिस की तैनाती कर दी गई थी। बावजूद स्थानीय लोगों को लग रहा था कि कब मेडिकल छात्र वहां आ जाएंगे और फिर से गुंडई करने लगेंगे। खुलासा के लिए दरभंगा से जीतेन्द्र कुमार की ये खास रिपोर्ट।